नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे इस चैनल में आप सभी का। तो आज हम लाए हैं python के chapter two algorithm and flowchart से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके अगस्त o level exam 2023 के लिए। तो इसमें आपको बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे आपके chapter two algorithm and flowchart से। तो एल्गोरिदम से रिलेटेड एंड फ्लो चार्ट से रिलेटेड इस वीडियो में आपको क्वेश्चन बहुत ही अच्छे देखने को मिलेंगे। तो यदि आपने इसके पहले का वीडियो नहीं देखा है चैप्टर वन का, तो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा प्लेलिस्ट का, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। साथ ही आपको हमारे यानी कि प्रीवियस ईयर पेपर के यानी कि आंसर की आपको हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर देख सकते हैं python वाले प्लेलिस्ट में, ठीक है। तो हमारे चैनल पर M one R five, M two R five, M three R five, M four R five यानी चारों बुक के वीडियो उपलब्ध हैं, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। चारों बुक के प्लेलिस्ट के लिंक्स आपको इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसमें पहला क्वेश्चन किया दिया गया है कि द स्वाइम्बल डिनोट, यानी ये वाला स्वाइम्बल क्या डिनोट करता है, ये वाला जो थोड़ा इसको मतलब राउंड में स्वाइम्बल होता है, ये क्या हमें डिनोट करता है। तो इस स्वाइम्बल का नाम क्या है, टर्मिनल, ठीक है, क्या नाम है, टर्मिनल। ये क्या करता है हमारे यह प्रोग्राम क्या करता है शुरुआत, यानी यह प्रोग्राम की शुरुआत यानी किसी अंत को दिखाने के लिए, अंत को दिखाने के लिए एल्गोरिदम की शुरुआत और अंत में उपयोग किया जाता है। यानी कि ये शुरू में और लास्ट में इस मतलब इस स्वाइम्बल का उपयोग किया जाता है एल्गोरिदम एंड फ्लो चार्ट में। तो इसका राइट आंसर क्या है, द स्वाइम्बल डिनोटेड टर्मिनल। तो इसका नाम क्या है, इस स्वाइम्बल का टर्मिनल नाम है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है, कंप्यूटर विज्ञान में एल्गोरिदम एक फ्लो चार्ट के सचित्र प्रतिनिधित्व को संदर्भित करता है। तो ये कथन क्या हमारा ट्रू है कि फॉल्स? कथन क्या है, जो कंप्यूटर विज्ञान में एल्गोरिदम एक फ्लो चार्ट के सचित्र प्रतिबिंब को संदर्भित करता है, नहीं करता है। कथन क्या है हमारा, फॉल्स है। तो गाइस फ्लो चार्ट से रिलेटेड यानी कि आप कमेंट बॉक्स में आपको बताना है ये वाला स्वाइम्बल जो हमारे फ्लो चार्ट में होता है इसका क्या नाम है। तो इस वाले स्वाइम्बल का क्या नाम है आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो जल्दी से जल्दी कमेंट बॉक्स में बताइए ये वाले फ्लो मतलब फ्लो चार्ट का क्या नाम है, इस वाले स्वाइम्बल का क्या नाम है और इसका काम क्या होता है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एल्गोरिदम के लिए फ्लो चार्ट बनाने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं। एल्गोरिदम के लिए फ्लो चार्ट बनाने की प्रक्रिया को हम क्या करते हैं, क्या करते हैं, फ्लो चार्टिंग कहते हैं। क्या करते हैं, एल्गोरिदम के लिए फ्लो चार्ट बनाने की प्रक्रिया को हम फ्लो चार्टिंग कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
तो दिया है फ्लो चार्टिंग में वास्तविक निर्देश किसके रूप में दर्शाए जाते हैं? फ्लो चार्टिंग में वास्तविक निर्देश किसके रूप में दर्शाए जाते हैं? तो बॉक्स यानी कि बॉक्स के रूप में दर्शाए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी क्या है इसका राइट आंसर है। किसके रूप में? बॉक्स के रूप में दर्शाए जाते हैं। चलिए आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, निम्नलिखित में से बॉक्स दर्शाता है। तो निम्नलिखित में से बॉक्स क्या दर्शाता है? तो जो हमारा बॉक्स है निम्नलिखित में से क्या दर्शाता है? ये एक चित्र दिया गया है, क्या दिया गया है? ये वाला चित्र, ठीक है। ये क्या दर्शाता है, माने इस स्वयंबल का क्या नाम है? इस स्वयंबल का क्या नाम है? डिसीजन बॉक्स को दर्शाता है। यानी किसी यानी डिसीजन बॉक्स का क्या मतलब फ्लो चार्ट में क्या काम है? तो यह क्या करता है, यह यानी कि डायमंड आकार का होता है। यानी यदि आप डायमंड आकार का मतलब फ्लो चार्ट में यदि इस तरह का कुछ डायमंड आकार चित्र देखते हैं तो उसे डिसीजन बॉक्स कहेंगे। यानी कि यह इसकी आकृति डायमंड के आकार की होती है, जिसका प्रोग्राम में एक कंडीशन रखने के लिए किया जाता है। डायमंड से निकलने वाली लाइन विभिन्न संभावित कंडीशनों को इंगित करती हैं, जिससे विभिन्न उपक्रियाएं होती हैं। यानी कि क्या करता है, इधर से भी काम कर सकते हैं, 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 ठीक है। यानी चारों तरफ से हम इस स्वयंबल का यूज कर सकते हैं। तो according to the question option number one is right answer, decision box. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो एक बॉक्स जो दो अलग अलग उप क्या दिया है, अलग अलग स्थितियों का प्रतिनिधित्व करता है, उसे हम क्या कहते हैं? अभी हमने जस्ट आपको बताया है, एक बॉक्स जो दो अलग अलग स्थितियों का प्रतिनिधित्व करता है तो कौन होगा? डायमंड यानी कि डिसीजन बॉक्स। तो ऑप्शन नंबर ए क्या है? ऑप्शन नंबर एक का है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। तो हम डिसीजन बॉक्स को भी डायमंड बोल सकते हैं, तो option number B right answer है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए इसी में आपसे हम पूछ लेते हैं कि इस तरह का जो आकार होता है फ्लो चार्ट में, वो मतलब इसका क्या नाम है और इसका काम क्या है। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है इस आकृति का क्या नाम है और यह आकृति का वर्क यानी कौन सा काम है फ्लो चार्ट में। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया गया हमारा, एक विस्तृत फ्लो चार्ट को क्या कहा जाता है? यानी कि एक विस्तृत यानी विशाल फ्लो चार्ट को हम क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? माइक्रो कहते हैं। क्या? माइक्रो कहते हैं। एम आई सी आर ओ क्या कहते हैं? माइक्रो कहते हैं, माइक्रो, ठीक है। एम आई सी आर ओ एक विस्तृत फ्लो चार्ट को हम माइक्रो कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो निम्न में से कौन सा फ्लो चार्ट का लाभ नहीं है? तो इनमें से कौन एक फ्लो चार्ट का लाभ नहीं है? तो कौन नहीं है?
ऑप्शन नंबर कौन सा है? ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है, यानी कि इम्प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन, ये क्या है हमारे फ्लो चार्ट का लाभ नहीं है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है कि एक फ्लो चार्ट जो किसी प्रोग्राम में मुख्य भाग को रेखांकित करता है उसे हम क्या कहते हैं? माइक मैक्रो कहते हैं। क्या? माई मैक्रो या मैं सी आर ओ मैक्रो कहते हैं। क्या कहते हैं? मैक्रो। तो गाइस कंडीशन अभी हमने आपको जस्ट ऊपर बताया है माइक्रो वाला, उसको ध्यान में रखिएगा, स्पेलिंग को ध्यान में रखिएगा। तो मैक्रो कहते हैं, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो यह है एल्गोरिदम है, यानी कि एल्गोरिदम इज, तो एल्गोरिदम क्या है? एक प्रकार का क्या है, ए क्या है procedure for solving a problem, यानी कि प्रॉब्लम को सॉल्व करने का तरीका क्या है? एल्गोरिदम। तो ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका राइट आंसर है। तो सॉरी गाइस बैकग्राउंड नॉइस के लिए, यानी कि बैकग्राउंड में जो म्यूजिक बज रहा है, ठीक है, सावन का महीना है इसीलिए बज रहा है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, एल्गोरिदम की जटिलता जो होती है वो किस पर निर्भर करती है? तो हमारा जो एल्गोरिदम है उसकी जटिलता किस पर निर्भर करती है? टाइम ओनली और स्पेस ओनली पर निर्भर करती है। यानी कि क्या पूछ रहा है, बोथ ए एंड बी दोनों। ऑप्शन नंबर क्या है, सी इसका राइट आंसर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एल्गोरिदम के अनुकूल का अर्थ क्या है? एल्गोरिदम के अनुकूल का अर्थ क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या है, making the algorithm fast by time and complete क्या है, कॉम्पैक्ट बाय स्पेस। ठीक है, यानी कि फास्ट होना चाहिए, टाइम कम लगना चाहिए और कम स्पेस ले। ये क्या होता है, एल्गोरिदम बनाने का मतलब अनुकूल, यानी एल्गोरिदम के अनुकूल का अर्थ होता है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। और क्या दिया है, एक एल्गोरिदम के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है जो इसे स्वीकार्य बनाता है कौन है? करेक्टनेस एंड प्रिसीसियस। क्या दिया है, करेक्टनेस एंड प्रिसीजन। तो ये क्या है, हमारे एक एल्गोरिदम को सबसे महत्वपूर्ण और खास बनाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, correctness and precision. Option number क्या है, प्रिसीसियस, ये क्या है, राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो एक एल्गोरिदम किसके माध्यम से प्रदर्शित किया जाता है? तो एक एल्गोरिदम किसके माध्यम से प्रदर्शित किया जाता है? फ्लो चार्ट के माध्यम से। और क्या दिया गया है, प्रीसीडो कोड्स और क्या दिया instruction in comma language, common language, ठीक है, इंस्ट्रक्शन इन कॉमन लैंग्वेज किसके माध्यम से, ऑल ऑफ द मेंशन यानी दिए गए सभी के माध्यम से हम एक एल्गोरिदम को प्रदर्शित कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। तो गाइस आपको कमेंट बॉक्स में बताना है फ्लो चार्ट में इस वाली एरो को हम मतलब किस नाम से जानते हैं, ठीक है। फ्लो चार्ट में इस वाले एरो को हम क्या कहते हैं और इसका फ्लो चार्ट में क्या उपयोग है, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, ठीक है, बताइएगा ज़रूर। यदि आप फ्लो चार्ट पढ़े होंगे तो बता लेंगे। तो देखते हैं कितने लोग मतलब इस क्वेश्चन का जवाब देते हैं। तो चलिए आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। हाँ, तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है फ्लो चार्ट की शुरुआत में किस प्रतीक का उपयोग किया जाता है। तो फ्लो चार्ट की शुरुआत में किस प्रतीक का उपयोग किया जाता है, तो न तो सर्किल का उपयोग किया जाता है, न तो रिटेंगल का, न तो डायमंड शेप का। तो किसका उपयोग किया जाता है फ्लो चार्ट की शुरुआत में? इनमें से इसका राइट आंसर क्या होगा? फ्लो चार्ट में शुरुआत में किस प्रतीक का उपयोग किया जाता है? इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दिस, ठीक है। लेकिन आपको कमेंट बॉक्स में बताना है फ्लो चार्ट में शुरुआत, मतलब आपको चलिए हम बता देते हैं, कमेंट बॉक्स में आपको नहीं बताना है। तो फ्लो चार्ट की शुरुआत में हम टर्म क्या है, टर्मिनल या ओवेल का उपयोग करते हैं। तो क्या इस वाले शेप का, ठीक है। फ्लो चार्ट की शुरुआत में टर्मिनल या ओवेल का उपयोग करते हैं। तो ये वाले सिंबल का हम फ्लो चार्ट की शुरुआत में करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। जब एक एल्गोरिदम को प्रोग्रामिंग भाषा के रूप में लिखा जाता है तो यह बन जाता है, क्या बन जाता है? प्रोग्राम बन जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी क्या है इसका राइट आंसर है। यानी कि जब एक एल्गोरिदम को प्रोग्रामिंग भाषा के रूप में लिखा जाता है तो यह एक प्रकार का प्रोग्राम बन जाता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। यह है कोई भी एल्गोरिदम एक प्रोग्राम है। क्या कोई भी एल्गोरिदम एक प्रोग्राम हो सकता है? तो ये कथन क्या है हमारा गलत है। कोई भी एल्गोरिदम एक प्रकार का प्रोग्राम नहीं हो सकता, यानी कि फॉल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, हाँ, डैश दी गई समस्या का सचित्र प्रतिनिधित्व प्रदान करता है। कौन? यानी कि दी गई समस्या का सचित्र प्रतिनिधित्व प्रदान करता है, यानी कि स्टेप बाय स्टेप, यानी कि चित्र की सहायता से यदि हम किसी समस्या को सॉल्व करते हैं तो वो क्या कहलाता है? वो क्या कहलाता है? फ्लो चार्ट। यानी कि फ्लो चार्ट के माध्यम से हम किसी भी दी गई समस्या का सचित्र प्रतिनिधित्व यानी कि प्रदान कर सकते हैं, उसका सचित्र वर्णन कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। तो ये थे आपके अब बुक से रिलेटेड क्वेश्चन आ गए हैं, यानी कि अब आपके बुक, अब आपके बुक से रिलेटेड टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये मतलब फ्लो चार्ट से ही रिलेटेड क्वेश्चन है, यानी कि m3r5 के जो बुक हैं उसमें जो क्वेश्चन दिए गए हैं उसमें से मतलब उसमें का ये क्वेश्चन है। तो आपको मतलब आपको इसको भी सॉल्व कराया जा रहा है। तो आप इस वीडियो को देखिएगा ज़रूर, क्योंकि इसमें बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके, यानी कि चैप्टर वाइज चैप्टर से कितने क्वेश्चन आपको मतलब आते हैं आपके एग्जाम में। मतलब इतने क्वेश्चन हमने आपको बना कर दिखाया है अपने से कि इतने क्वेश्चन हमारे हिसाब से होंगे। तो और भी यदि क्वेश्चन देखना चाहते हैं तो इसके पहले के वीडियो को देखिए, आपको वहाँ पर python के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे। और python का आपको प्रीवियस ईयर का सॉल्व पेपर भी हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, python वाले प्लेलिस्ट में। तो चलिए क्वेश्चन क्या दिया गया है, हाँ दिया गया है a set of well defined step or instruction for completing a task क्या दिया है सिस्टमेटिकली, यानी कि व्यवस्थित रूप से कार्य पूरा करने के लिए अच्छी तरह से परिभाषित कदम या निर्देशों का एक सेट है, तो उसे हम क्या कहते हैं? तो उसे हम क्या कहते हैं? एल्गोरिदम कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी क्या है इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ अपने। तो दिया है the hierarchy of operation is denoted, यानी यानी कि ऑपरेशन के पदानुक्रम को किसके रूप में दर्शाया जाता है? तो ऑपरेशन के पदानुक्रम को हम किसके रूप में दर्शाते हैं? तो किसके रूप में दर्शाते हैं? तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा, यानी कि दूसरा, यानी कि पावर के रूप में, और क्या दिया गया है चौथा मोड के रूप में, और तीसरा क्या दिया है एस्ट्रिक के रूप में, और पहला क्या दिया है प्लस और माइनस के रूप में हम एक ऑपरेशन के पदानुक्रम को दर्शाते हैं। तो ऑप्शन नंबर क्या है इसका बी राइट आंसर है। और क्या दिया गया है following is a true for understanding of a problem, यानी कि किसी समस्या की समझ के लिए निम्नलिखित कथन सत्य है। तो किसी समस्या की समझ के लिए इनमें से कौन सा कथन सत्य है? तो कौन सा कथन सत्य है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि नॉलेजेबल होना, उस समस्या को समझना जिस पर समस्या आधारित है, ग्राहक के साथ संचार करना, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या है इसका राइट आंसर है। और क्या दिया गया है which one is type of algorithm, निम्न में से कौन एक एल्गोरिदम का प्रकार है? तो कौन है? तो ग्रेडी, ये क्या है एक एल्गोरिदम का प्रकार है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाँ दिया गया है the symbol used for both input and output is, यानी कि इनपुट और आउटपुट दोनों के लिए लिए उपयोग किया जाने वाला सिंबल है। तो इनमें से कौन सा है? तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर डी, इनपुट और आउटपुट के लिए हम इस सिंबल का उपयोग करते हैं। तो इस सिंबल का नाम क्या है आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, इस सिंबल का नाम क्या है। तो इन, इनपुट और आउटपुट ही नाम है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, कि while solving the problem with computer the most difficult step is, यानी कि कंप्यूटर के साथ समस्या को हल करते समय सबसे मुश्किल कदम क्या होता है। तो हमारा सबसे मुश्किल कदम क्या होता है, तो इसका राइट आंसर क्या है, तो सबसे मुश्किल कदम इसका राइट आंसर क्या है, कंप्यूटर निर्देश लिखना, यानी कि राइट द कंप्यूटर इंस्ट्रक्शन। ये क्या है, किसी कंप्यूटर के साथ समस्या को हल करते समय सबसे मुश्किल कदम होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the symbol is used for conditional statement in a flow chart, यानी फ्लो चार्ट में कंडीशनल स्टेटमेंट के लिए सिंबल का, किस सिंबल का उपयोग किया जाता है इसमें कंडीशनल स्टेटमेंट के लिए, ध्यान में दीजिएगा। तो option number B diamond shape का, यानी कि डिसीजन बॉक्स का यूज करते हैं। ये क्या है, इसका नाम क्या है, डिसीजन बॉक्स। तो ऑप्शन नंबर क्या है, बी इसका राइट आंसर है। और क्या देगा हमारा, किसकी शुद्धता और उपयोग का दिया है, किसकी शुद्धता और उपयोगिता बहुत आसानी से जांच की जा सकती है। तो बहुत आसानी से किसकी, एल्गोरिदम की। तो ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका राइट आंसर है। Next question, debugging is use to, यानी कि डिबगिंग का उपयोग कहाँ किया जाता है। तो डिबगिंग का उपयोग कहाँ किया जाता है, इसका राइट आंसर क्या है, कार्यक्रम से एरर का पता लगाने के लिए हम, यानी कि find error from the program, यानी कि प्रोग्राम में एरर का पता लगाने के लिए हम डिबगिंग का उपयोग करते हैं। हाँ, और आगे क्वेश्चन दिया गया है कि the symbol is used at the beginning of a flow chart, यानी कि फ्लो चार्ट के शुरुआत में हम किस सिंबल का उपयोग करते हैं, यानी कि कौन से सिंबल इस्तेमाल होता है फ्लो चार्ट की शुरुआत में। तो कौन से सिंबल का उपयोग होता है, ओवेल या पेल स्पेस का उपयोग होता है। तो ऑप्शन नंबर ए क्या है इसका राइट आंसर है। फ्लो चार्ट की शुरुआत में हम इस वाले शेप का यूज करते हैं जो थोड़ा ओवेल टाइप का, यानी कि अंडाकार में होता है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो गाइस ये थे आपके python से रिलेटेड mcq, important mcq। तो चलिए आपसे ट्रू फॉल्स की बात कर लेते हैं, यानी कि चैप्टर टू में जितने भी ट्रू फॉल्स हैं। तो इसमें दिया गया है कि कंप्यूटर विज्ञान में एल्गोरिदम एक समस्या के समाधान के लिए कंप्यूटर द्वारा उपयोग करने योग्य एक विशेष विधि को संदर्भित करता है। ये कथन क्या हमारा ट्रू है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया गया हमारा ट्रू फॉल्स में कि flow chart are draw in the early stage of formulating computer solution, यानी कि फ्लो चार्ट कंप्यूटर समस्या यानी कंप्यूटर समाधान तैयार करने की शुरुआती चरणों में तैयार किए गए हैं। यह कथन क्या हमारा ट्रू है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फ्लो चार्टिंग में वास्तविक निर्देशों को बॉक्सिंग में दर्शाया गया है। क्या फ्लो चार्ट में वास्तविक निर्देशों को बॉक्सिंग में दर्शाया गया है? यह कथन क्या हमारा ट्रू है, यानी कि दर्शाया गया है। एक प्रोग्रामिंग भाषा का उपयोग करके एल्गोरिदम बनाया जाता है। क्या एक प्रोग्रामिंग भाषा का उपयोग करके एल्गोरिदम बनाया जाता है? कथन क्या हमारा फॉल्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, प्रोग्राम लिखने की प्रक्रिया को प्रोग्रामिंग कहा जाता है। क्या प्रोग्राम लिखने की प्रक्रिया को हम प्रोग्रामिंग कहते हैं? ये कथन क्या हमारा ट्रू है। नेक्स्ट क्वेश्चन यह है, एल्गोरिदम के लिए फ्लो चार्ट खींचने की प्रक्रिया को फ्लो चार्टिंग कहा जाता है। एक फ्लो चार्ट एक एल्गोरिदम के सचित्र प्रतिनिधित्व के अलावा और कुछ नहीं है। यह कथन क्या है हमारा ट्रू है, बात सही कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एल्गोरिदम को सिंटैक्स के रूप में दर्शाया जा सक-, मतलब जो हमारा एल्गोरिदम है उसको सिंटैक्स के रूप में दर्शाया जा सकता है, तो ये कथन क्या हमारा ट्रू है कि फॉल्स है? ये कथन क्या हमारा ट्रू है, यानी कि एल्गोरिदम को हम ए, मतलब एक सिंटैक्स के रूप में दर्शा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारा दिया गया है, एक कॉम्प्लेक्स एल्गोरिदम को अक्सर छोटी इकाइयों में विभाजित किया जाता है जिसे हम मॉड्यूल कहते हैं। यह कथन क्या हमारा ट्रू है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, श्रृंखला एक दो तीन चार आठ तेरह एक फाइबोनाची श्रृंखला है। ये कथन क्या हमारा ट्रू है, एक फाइव फाइबोनाची श्रृंखला नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक डायमंड बॉक्स जो दो अलग-अलग स्थितियों का प्रतिनिधित्व कर सकता है। क्या एक डायमंड बॉक्स दो अलग-अलग स्थितियों का प्रतिनिधित्व कर सकता है? ये कथन क्या हमारा ट्रू है, कर सकता है। ठीक है, तो गाइस आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आपका लाइक हमें मोटिवेट करता है अच्छा से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कराने के लिए। तो हमारे चैनल पर सभी चीज़ें फ्री में उपलब्ध हैं। इस, इस वीडियो का आपको पीडीएफ हमारे टेलीग्राम बैच में यानी कि o level batch में मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल पर o level batch सर्च करेंगे, O level B A T C H, आपको टेलीग्राम में इतना सर्च करना है और वहाँ जुड़कर इस वीडियो का पीडीएफ और सारे वीडियो का पीडीएफ आपको मिल जाएगा। तो धन्यवाद, चलिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं आपसे।